इंडोनेशिया में 16 लाख टन चावल का अतिरिक्त आयात कोटा आवंटित किया गया। दरअसल दक्षिण पूर्व एशिया में इंडोनेशिया की सरकार ने चालू वर्ष के लिए 20 लाख टन चावल के व्यापार कोटे को पहले ही मंजूरी दे दी थी, जबकि उसने अब 16 लाख टन अतिरिक्त चावल का आयात कोटा आवंटित किया है। इससे साफ संकेत मिलता है कि अल नीनो मौसम चक्र के कारण वहाँ धान चावल के उत्पादन में भारी गिरावट आई है। जनवरी मार्च की तिमाही के दौरान चावल के उत्पादन में कमी आने के संकेत मिले हैं। मिली जानकारी के मुताबिक इंडोनेशिया का व्यापार मंत्रालय चावल के इस अतिरिक्त आवंटन के लिए आयात परमिट जारी करने पर काम कर रहा है। उल्लेखनीय है कि इंडोनेशिया में साल 2023 के दौरान चावल का आयात बढ़कर 30 लाख साठ हजार टन के स्तर पर पहुँच गया था। हालाँकि सरकार ने चावल का घरेलू उत्पादन साल 2023 के 309 लाख टन से बढ़ाकर 2024 में 320 लाख टन पर पहुँच जाने का अनुमान लगाया है। लेकिन पिछले साल के सूखे के प्रभाव से चालू साल के शुरुआती महीनों में उत्पादन बाधित होने की संभावनाएँ हैं। पिछले साल की तुलना में चालू साल की पहली तिमाही के दौरान वहाँ चावल की घरेलू उत्पादन में 28 लाख बीस हजार टन की कमी आने की संभावना है। सप्लाई एवं उपलब्धता में गिरावट आने की आशंका से इंडोनेशिया के चावल का घरेलू बाजार भाव तेज हो गया है और सरकार द्वारा निर्धारित मूल्य स्तर से ऊपर पहुँच गया है। इससे सरकार की चिंता बढ़ने लगी है। इंडोनेशिया मुख्यतः थाईलैंड, वियतनाम, म्यांमार एवं कंबोडिया जैसे देशों से चावल का आयात करता है, मगर अब ये भारत में भी आयात बढ़ाने पर जोर दे रहा है क्योंकि यह अपेक्षाकृत दाम पर उपलब्ध है। इंडोनेशिया में पाकिस्तान से भी चावल मंगाया जाता है। पिछले साल भारत और इंडोनेशिया के बीच 10 लाख टन चावल के कारोबार पर चर्चा हुई थी। अब सरकार ने इंडोनेशिया के लिए भी सफ़ेद गैर बासमती चावल का निर्यात कोटा जारी किया है। ऐसे में एक बार फिर इंडोनेशिया भारत की तरफ आयात बढ़ा सकता है। Bureau report, market times TV.